Hello guys and welcome to my YouTube channel technical friend. दोस्तों आज के वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप अपने oppo a16 के फ़ोन में Split Screen का उपयोग कैसे करेंगे। इसके लिए दोस्तों सबसे पहले अपने फ़ोन में सेटिंग को ओपन करिए, स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे कन्वेंशन टूल का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। इसके बाद आप लोगों को यहाँ पे Split Screen का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक करना है। आपके फ़ोन में अगर Split Screen का ऑफ रहेगा, जो ऑप्शन ऑफ रहेगा, तो इसको यहाँ से आपको ऑन कर लेना है और यहाँ से swipe up with three finger जो अनेबल इसको कर लेना है। जब आप इसको अनेबल कर लेंगे तो एक साथ थ्री फिंगर को ऊपर की तरफ स्लाइड करेंगे तो यहाँ पे आपकी Split Screen ऊपर ओपन हो जाएगी। ऊपर वाले स्क्रीन में आप दूसरा एप्लीकेशन यूज कर सकते हैं और नीचे वाले स्क्रीन में आप दूसरा एप्लीकेशन यूज कर सकते हैं, यानी कि मल्टीपल स्क्रीन हो जाती है, आपके पास दो स्क्रीन हो जाती है, दोनों स्क्रीन में आप अलग अलग एप्लीकेशन को यूज कर सकते हैं, यानी कि एक साथ जो डबल एप्लीकेशन को आप मैनेज कर सकते हैं। Split Screen को ओपन करने के और जो है काफ़ी ज़्यादा तरीके हैं। यहाँ पे सबसे पहला तरीका मैंने आप लोगों को ईजी बताया, जो कि थ्री फिंगर के साथ ऊपर की तरफ स्लाइड करेंगे। दूसरा तरीका मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, जैसे कि आप लोग रिसेंट टैब खोलेंगे, जहाँ पे रिसेंट एप्लीकेशन ओपन होता है, यहाँ पे इस तरीके से। फिर इसके बाद देखेंगे टू डॉट आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको Split Screen का ऑप्शन दिखाई देगा। Split Screen के ऑप्शन पे जैसे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे आपके फ़ोन में Split Screen ओपन हो जाएगी। तो गाइस उम्मीद करता हूँ वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहा होगा। अगर आपको वीडियो यूजफुल लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए एंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए।